हेलो एवरीवन, CommerceAdhhyan में हम देखने वाले हैं कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में जो आपका Cost Accounting सब्जेक्ट है उसका ये एक चैप्टर है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। और जब कभी भी कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग के लिए हम कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट प्रिपेयर करते हैं तो दो तरह से होता है। जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाता है तब हम प्रिपेयर करते हैं। उससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने अभी अपलोड किया था, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसका जो लिंक है वो आपको आई बटन पर मिल जाएगा, तो आप उसके थ्रू उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। और ये सभी वीडियोस जो है कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग के, ये रिक्वेस्टेड वीडियो हैं। बच्चों ने कहा मैम प्लीज़ इसके क्वेश्चंस को भी बताइए। तो चलिए बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग की। तो जैसा कि मैंने बताया कि एक कंप्लीट हो जाता है जब भी हमारा कॉन्ट्रैक्ट, तब हम प्रिपेयर करते हैं कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। और दूसरा जब इनकम्प्लीट होता है उस टाइम पे हम कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट प्रिपेयर करते हैं। तो जब कभी भी कॉन्ट्रैक्ट आपका अगर इनकम्प्लीट होता है तो हम किस तरह से प्रॉफिट और लॉस को फाइंड आउट करते हैं, मीन्स डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट के लिए क्या प्रोसीजर होता है, हम उसको कैसे करते हैं, इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में एक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं इन सारे फॉर्मूलेस को यूज़ करना आपको बताऊंगी, कैसे हम प्रॉफिट फाइंड आउट करते हैं जब भी कोई क्वेश्चन दिया होता है तो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं first case. If the value of certified work, certified work mean जो भी वर्क सर्टिफाइड अमाउंट होता है, is less than one fourth of the contract price. अगर वो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के वन फोर्थ से कम है, वर्क सर्टिफाइड जो गिवन होगा, अगर वो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस का हम क्या करेंगे, वन फोर्थ करेंगे, और अगर वो उससे कम है, वन फोर्थ से, one fourth of the contract price से कम है, तो वहाँ पर जो प्रॉफिट होगा वो नील होगा, ठीक है ना, मीन्स ज़ीरो आएगा। क्लियर? इतना समझ में आ गया होगा, क्योंकि जब आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट प्रिपेयर करते हैं तो आप प्रॉफिट फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, जिसको नेशनल प्रॉफिट बोलते हैं या नॉर्मल प्रॉफिट बोलते हैं, ठीक है, या बैलेंस सीडी भी बोलते हैं या credit balance of contract account बोलते हैं, तो उसको बेस मानकर हम इस प्रॉफिट को फाइंड आउट करते हैं। तो जब कभी भी आपका वर्क सर्टिफाइड जो है वो अगर one fourth of the contract price से कम होता है तो वहाँ पर जो प्रॉफिट होगा वो ज़ीरो आएगा। सेकेंड केस की अगर हम बात करें, if the certified work is one fourth और more than one fourth but less than one, ये one upon two means half of the contract price. जो भी वर्क सर्टिफाइड क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, हम क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस जो दिया रहता है उसका वन फोर्थ करेंगे। अगर वो वन फोर्थ जितना आया है कॉन्ट्रैक्ट प्राइस का उसके इक्वल है या उससे ज़्यादा है, ठीक है, और कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के हाफ अमाउंट से कम है, तो वहाँ पर हम प्रॉफिट इस तरीके से फाइंड आउट करेंगे जो यहाँ पर ये फॉर्मूला गिवन है इसके अकॉर्डिंग। ओके बच्चा, सो प्रॉफिट क्या आएगा हमारा, profit equal to completed profit, come compute sorry computed profit. Computed profit means वो प्रॉफिट जिसकी गणना हमने कर ली, जिसको हमने फाइंड आउट कर लिया है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाकर। जब भी आप डेबिट और क्रेडिट साइड को ऐड और लेस करते हैं तो क्रेडिट साइड ज़्यादा आता है तो वो क्रेडिट बैलेंस आता है, ठीक है, तो बैलेंस सीडी होती है तो उसको हम बोलते हैं कंप्यूटेड प्रॉफिट या नॉर्मल प्रॉफिट भी बोलते हैं।
उसे बेस लेंगे, उसका करेंगे यहाँ पे into one upon third, then into cash received and divided by work certified amount. Cash received and divided by work certified. ये फॉर्मूला होगा, कब होगा? जब कभी भी वर्क सर्टिफाइड वन फोर्थ के इक्वल होगा या वन फोर्थ से ज़्यादा होगा of contract price and half of contract price से कम होगा, तो वहाँ पर ये फॉर्मूला आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। <coughs> सॉरी, मुझे यकीन है आपको ये पॉइंट भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट जो मैं आपको बता रही हूँ ना, साथ साथ हो सके तो वीडियो पॉज करके आप अपनी कॉपी पेन लेकर नोट डाउन भी कर लें। ये आपको अगर आपके पास बुक है तो वहाँ पर भी ये सारे मेथड मिल जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको रीडिंग करनी होगी और इन चीज़ों को अलग से सेपरेट पेज पे नोट करके रखना होगा, ठीक है ना। कॉपी पर नोट कर ले, तो इसलिए मैं आपके सामने ये लेकर के आ गई हूँ। ये फॉर्मूला इस तरीके से हम अप्लाई करेंगे। चलिए केस नंबर थर्ड की बात करते हैं, ठीक है। If the value of work certified या certified work is one upon two means half और more than half of the contract price, ठीक है। जो भी कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है उसका जब आप एक बटे दो या वन अपॉन टू करेंगे ना, मीन्स हाफ अमाउंट निकालेंगे, तो जो भी half amount of contract price आता है, अगर वर्क सर्टिफाइड उसके बराबर है या उससे ज़्यादा है तो वहाँ पर क्या फॉर्मूला लगेगा अगर वर्क सर्टिफाइड की वैल्यू है तो, ठीक है। इस तरह से दी होगी तो प्रॉफिट कैसे फाइंड आउट करेंगे? Profit equal to credit balance CD, credit balance CD बोलिए, कंप्यूटेड प्रॉफिट बोलिए, नॉर्मल बैलेंस सीडी बोलिए, सब एक ही है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है बच्चे। Balance CD, credit balance CD, जैसे मैंने बताया कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाते हैं, डेबिट और क्रेडिट साइड को हम ऐड और लेस करते हैं, क्रेडिट साइड ज़्यादा आता है तो क्रेडिट बैलेंस आता है जो कि प्रॉफिट शो करता है डेबिट साइड में, ठीक है। फिर हम उसको ट्रांसफ़र कर देते हैं, देन ये प्रॉफिट हम फिर से फाइंड आउट करते हैं। क्वेश्चन करवाऊंगी, सॉल्व करेंगे साथ में, तो आपको और आसानी से ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अभी हम इस फॉर्मूले की बात कर लेते हैं। जब कभी भी आपकी वैल्यू ऑफ वर्क सर्टिफाइड जो होगा वो half amount of the contract price के या तो बराबर होगा या ज़्यादा होगा, तो ये फॉर्मूला लगाइएगा। Credit balance CD means profit into two upon three into cash received and divide by work certified. Clear बच्चे, ये भी क्लियर हो गया। केस फोर्थ की बात करते हैं। यहाँ मैंने थोड़ी काट पीट के इसको इग्नोर करिएगा, ठीक है। If the value of certified work is more than ninety percent, ठीक है, वर्क सर्टिफाइड जिसे आप, अ, सर्टिफाइड वर्क भी बोलते हैं, अगर उसकी वैल्यू कॉन्ट्रैक्ट प्राइस के नाइन्टी और हंड्रेड परसेंट के बीच में, मीन्स नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा है, हंड्रेड परसेंट से कम है, ठीक है। मान लीजिए मा-, आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है पाँच लाख, ठीक है ना बच्चे, अब पाँच लाख है लेकिन चार लाख पचास हज़ार वर्क सर्टिफाइड है, मीन्स ज़्यादा है ना, नाइन्टी परसेंट ज़्यादा है, हंड्रेड परसेंट से कम है, तो वहाँ पे आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है। क्या है यहाँ पे, profit equal to balance CD, जो भी आया होगा प्रॉफिट, ठीक है, Balance CD into cash received and divide by contract price. इस केस में यहाँ पर नीचे किससे हम डिवाइड करेंगे बच्चा, डिवाइड बाय कॉन्ट्रैक्ट प्राइस, ठीक है। इस तरीके से आपको ये चारे केसेस को फॉलो करते हुए क्वेश्चन का प्रॉफिट फाइंड आउट करना होगा, ठीक है। केस नंबर फोर था थ्री टू एंड वन। मुझे यकीन है आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे कि हम इन कंडीशंस में कैसे हम प्रॉफिट को फाइंड आउट करते हैं, किन फॉर्मूलाज को यूज़ करके। और अगर मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं, आपके लिए यूज़फुल हैं, तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी हेल्प मिल जाए और वो भी अच्छे से चीज़ों को समझ सकें। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन आपको मुझसे पूछना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप ये भी बता सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर भी डायरेक्ट मैसेज करके इन्फॉर्म कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन है तो आप उसकी फ़ोटो शेयर कर सकते हैं मेरे साथ। कोई डाउट है तो मैं ज़रूर क्लियर करने की कोशिश करती हूँ कि आप सभी को जितने भी आते हैं मैसेजेस मैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई कर पाऊँ। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप चैनल पर नए विजिटर हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक और चैनल है CommerceAdhhyan के अलावा Current Affairs adhhyan करके, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उस चैनल को पर भी ज़रूर विजिट करें। वहाँ से आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है। वहाँ पर करंट अफेयर्स, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन, जीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे देखने को, आप आसानी से देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.